Hey guys and welcome back to my channel. Vrat में तो आप लोगों ने हज़ारों रेसिपीज़ बना के खाई होगी, मगर आज तक ये वाली रेसिपी आप लोगों ने नहीं बना के खाई होगी। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिए है एक पूरी कटोरी भर के मूंगफली और इन मूंगफली के दानों को हम दो से तीन पानी से अच्छे से धुल के साफ़ करेंगे ताकि मूंगफली के ऊपर की थोड़ी बहुत जो मिट्टी या गंदगी होगी किसी भी तरीके से वो अच्छे से साफ़ हो जाए और एक आध ख़राब मूंगफली जो आपको साथ में मिले उसे भी हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हम तीन से चार पानी से सारे मूंगफली को अच्छे से धुल के साफ़ कर लेते हैं सबसे पहले। अब इन मूंगफलियों को हमें पका के लेना है, तो इसमें उतना ही पानी ऐड करेंगे जितना कि मूंगफली हमारे अच्छे से सोक कर ले। तो थोड़ा सा आधा कप के करीब इसमें पानी ऐड करें और स्वाद अनुसार Vrat वाले नमक ऐड कर दें आप इसमें और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। करीबन पाँच से सात मिनट में हमारी जो ये मूंगफलियाँ हैं अच्छे से पक जाएंगी। अगर थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा पानी हो तो उसे आप निकाल सकते हैं, मगर कोशिश करें थोड़ा ही पानी ऐड करने का। और यहाँ पे हमने ली है एक काकड़ी, टमाटर और थोड़ा सा हमने यहाँ पे अभी कैरी का सीज़न है तो कैरी लिया है और तीन से चार हरी मिर्च लिए हैं हमने, जिसे हमने बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो मूंगफली थे अच्छे से पक चुके हैं। करीबन पाँच से छः ही मिनट के लिए पकाएं आप, ओवर कुक ना करें तो ही आपकी मूंगफली में अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले कटे हुए टमाटर ऐड कर दी, कटे हुए मिर्च ऐड कर दी, साथ में हमने जो कटे हुए कुकुम्बर यानी कि खीरे को लिया था उसे भी ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हमने ऐड कर दिए हैं आम को, कच्ची कैरी को हमने ऐड कर दिया है। साथ में Vrat वाले नमक ऐड कर देंगे हम। अगर आप लाल वाली मिर्च खाते हो तो उसे भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने एक नींबू का जूस ऐड कर दिया है। बस इन सबको अच्छे से मिलाते हुए हम टॉस कर लेते हैं। अगर आप थोड़ा मीठा खाना पसंद करते हो तो इस स्टेज पर आप खजूर की चटनी दो से तीन चम्मच ऐड कर सकते हैं, उससे आपकी इस रेसिपी को और भी अच्छा टेस्ट मिलेगा। साथ में थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं आप। मगर इन सब चीज़ों के बगैर भी ये वाली रेसिपी बहुत ही हेल्दी और साथ में बहुत ही टेस्टी बनती है। साथ में आप जो बड़े वाले बादाम आते हैं उसे भी भिगो के ऐड कर सकते हैं आप। तो ये सारे ट्विस्ट आप इसमें ऐड कर सकते हैं और ये वाली रेसिपी बहुत ही अच्छी बन के आती है फ्रेंड्स।
Vrat में तो हमेशा ही हम मीन्स फ्राई करे हुए आइटम्स, आलू, साबूदाने, इन सब चीज़ों को लेते हैं। तो इस व्रत में महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर इस रेसिपी को ट्राई करें। बहुत ही कम मेहनत के साथ ये वाली रेसिपी बनके तैयार होती है, साथ में बहुत ही हेल्दी। तो फ्रेंड्स, I think ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी और अपने फास्ट में ये वाली रेसिपी आप लोग ट्राई देने वाले हैं। तो कमेंट में ज़रूर बताएं आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। I hope मेरी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी फ्रेंड्स। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.